Good morning students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में पानीपत के तृतीय युद्ध के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, इससे पहले हमने दो तीन वीडियो बनाए हैं जिसमें पानीपत के तीनों युद्धों के बारे में हमने संक्षिप्त तौर से आपको बताया था, और फिर हमने पानीपत के फर्स्ट युद्ध में युद्ध के बारे में और उसके पानीपत के सेकंड युद्ध के बारे में डिटेल से बताया है। तो पहले वाले वीडियोज़ को आप देखिएगा। तो और ये आज पानीपत की लड़ाई के बारे में अंतिम वीडियो है, और इन तीनों चारों वीडियोज़ को आप यदि देखोगे तो पानीपत की लड़ाई से संबंधित जो भी क्वेश्चन आपके इतिहास विषय में आएंगे तो हमें आशा है कि ये क्वेश्चन आपको हमारे वीडियो में मिलेंगे, ठीक है। और यदि आपको कोई भी हमारे YouTube channel India old days से कंप्लेन है या फिर आपको लगता है कि भाई इसको इस तरीके से हमें पढ़ाना चाहिए, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। और हम हमारी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आप वीडियो देख के सेटिस्फाई हो और आपको एग्ज़ाम में अच्छे से जानकारी, सॉरी एग्ज़ाम में आपको अच्छे से हेल्प मिले। और हमने हमारी वेबसाइट भी बना रखी है IndiaOldDays के नाम से, और उस पर हम इतिहास विषय से संबंधित महत्वपूर्ण पोस्ट डालते हैं, तो आप साइट पे भी विजिट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं पानीपत का तृतीय युद्ध। तो पानीपत का जो तृतीय युद्ध है यह कब हुआ था? 14 जनवरी 1761 ईस्वी में। और किसके बीच में हुआ था? अफगान शासक अहमदशाह अब्दाली और मराठों के बीच में हुआ था। और मराठों का नेतृत्व कौन कर रहा था? पेशवा बाजीराव, ठीक है। और ये आपको पता ही है भाई कि युद्ध में एक जने की हार होती है तो एक की जीत होती है, और जिसकी जीत होती है वह शासक अपने हिसाब से नई नीति भी लागू करता है। तो इस युद्ध में मराठों की पराजय हुई थी और मराठों की शक्ति का एकदम से पतन हो गया था, ठीक है। और इसके भी कई कारण भी थे, मतलब जो पानीपत का तृतीय युद्ध है इसके कई कारण भी थे, और फिर इसमें मराठों की हार के भी कई कारण थे, इसकी क्या-क्या घटनाएं रही, ये सब हम आपको अच्छे से इस वीडियो में बताएंगे। तो देखिएगा, कोई व्यक्ति यदि ज़्यादा ही महत्वाकांक्षी होगा, साम्राज्यवादी होगा, तो वह लड़ाई भी करेगा, क्योंकि बिना लड़ाई के वह व्यक्ति आगे विकास नहीं कर सकेगा, ठीक है। उसको अपने शत्रु को हराना तो पड़ेगा ही। इसी प्रकार क्या है कि जो अहमदशाह अब्दाली है यह क्या भारत की राजनीति में प्रवेश करता है, और ये ईरान का मतलब जो ईरान का शासक था नादिर शाह, इसका ही कोई मतलब यह है संबंधी था। तो क्या होता है कि ईरान का जो शासक है नादिर शाह, इसके मरने के बाद इसका ये एक प्रमुख सेनानायक था अहमद शाह अब्दाली, ठीक है। इसने सत्रह सौ सैंतालीस ईस्वी में काबुल और कंधार पर अधिकार किया और अफगानिस्तान में अपनी स्वतंत्र सत्ता स्थापित इसने कर ली थी। और फिर ये क्या होता है कि ये मतलब ये एक महत्वाकांक्षी शासक होता है, ये अफगानिस्तान में अपनी सत्ता सुदृढ़ करता है और उसके बाद भारत की ओर ताकना शुरू कर देता है, ठीक है। और ये पंजाब, मुल्तान, कश्मीर इन भारतीय भूभागों को जो कि नादिर शाह के अधीन रह चुके थे, इन पे अपना अधिकार फिर से जमाना चाहता है। और इसके और भी अन्य उद्देश्य भी थे, जैसे कि भारत से धन प्राप्त करना है, लूटमार के द्वारा अपने अफगान सैनिकों को संतुष्ट करना और नवीन विजयों द्वारा अपनी प्रतिष्ठा और शक्ति को बढ़ाना। ये मतलब अहमद शाह अब्दाली के ऐसे उद्देश्य थे, या फिर ये मान लो कि उसने ये ठान लिया था कि मैं भारत को जीत के रहूँगा, ठीक है। और फिर क्या होता है कि इसे भारतीय राजनीति में हस्तक्षेप करने का शीघ्र ही बहाना भी मिल गया था। क्यों? क्योंकि सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में पंजाब का जो सूबेदार था जकरिया खां, इसकी मृत्यु के बाद उसके दो बेटे थे यहिया खां और शाहनवाज खां, इनमें उत्तराधिकार का संघर्ष छिड़ जाता है। और मुगल सम्राट का जो वजीर था यहिया खां का पक्ष, मुगल सम्राट के वजीर ने यहिया खां का पक्ष लिया और शाहनवाज खां ने अब्दाली को सहयोग के लिए आमंत्रित कर दिया, ठीक है। तो मतलब फूट पड़ी हुई थी भारतीय राजनीति में। सत्रह सौ अड़तालीस ईस्वी में अब्दाली पंजाब में आ पहुंचा। इसी बीच मुगल वजीर ने शाहनवाज खां को अपने पक्ष में कर लिया। अतः अब्दाली ने पहले शाहनवाज खां को परास्त किया, फिर लाहौर पर अधिकार कर लिया और इसी समय मुगल वजीर के नेतृत्व में दिल्ली से शाही सेना आ पहुंची थी, जिसने भानपुर के युद्ध में अब्दाली को परास्त तो कर दिया। अब क्या होता है कि अब्दाली है वह वापस लौट गया, किंतु सत्रह सौ बावन ईस्वी में उसने पुनः आक्रमण किया। विवश होकर मुगल सम्राट ने पंजाब और मुल्तान अब्दाली को सौंप दिए। अब क्या होता है कि जो अहमद शाह अब्दाली है ये मुइन उल मुल्क को पंजाब का सूबेदार नियुक्त करता है और वापस अफगानिस्तान लौट जाता है, ठीक है। लेकिन फिर आगे आपको कई कारण हम बताएंगे जिसके कारण पानीपत का तृतीय युद्ध होता है, ठीक है। तो चलिए पढ़ते हैं पानीपत का तृतीय युद्ध। तो अहमद शाह अब्दाली के भारत पर आक्रमण करने के उद्देश्य कई बार पूछ लेते हैं एग्जाम में, तो देखिएगा वह पंजाब, मुल्तान, कश्मीर आदि भारतीय भूभागों को जो कि नादिर शाह के अधीन रह चुके थे अपने अधिकार में लाना चाहता था, क्योंकि यह नादिर शाह का एक सेनापति ही था, ठीक है। भारत से यह धन प्राप्त करना चाहता था, लूटमार के द्वारा अपने अफगान सैनिकों को यह संतुष्ट करना चाहता था और नवीन विजयों द्वारा अपनी प्रतिष्ठा एवं शक्ति को ये बढ़ाना चाहता था। तो इन सभी बातों से ये मतलब मोटिवेट होके और भारत पर आक्रमण करने की ठान लेता है, ठीक है।
अब देखिएगा पानीपत का जो तृतीय युद्ध है यह 14 जनवरी 1761 ईस्वी को होता है। पानीपत की तीसरी लड़ाई दुरानी साम्राज्य अर्थात अफगान और मराठों के बीच लड़ी गई थी। युद्ध महत्वपूर्ण था क्योंकि ये भारत में मराठा प्रभुत्व के अंत में चिन्हित था, अर्थात मराठा जो शक्ति थी उसका अंत हो गया था। इस युद्ध के समय में अफगान अहमद शाह अब्दाली नेतृत्व में था और बाजीराव पेशवा के नेतृत्व में मराठों ने उत्तरी भारत में नियंत्रण स्थापित किया था। यह युद्ध अहमद शाह अब्दाली और बाजीराव के मध्य लड़ा गया था। ठीक है, इस युद्ध में अहमद शाह अब्दाली की जीत हुई थी। ठीक है, अब देखिएगा पानीपत के तृतीय युद्ध के क्या-क्या कारण थे। तो आ, मतलब इससे पहले मैं आपको इसकी युद्ध की पृष्ठभूमि बताना चाहूँगी। देखिएगा मराठों का दिल्ली की राजनीति में हस्तक्षेप हुआ था। ये छोटी सी कहानी है, इसको सुनिएगा। 1748 ईस्वी में मुगल सम्राट मोहम्मद शाह की मृत्यु के बाद अहमद शाह नया सम्राट बनता है, जिसने अवध के सूबेदार सफदरजंग को अपना वजीर बनाया। अवध के पड़ोस में रोहिलखंड के रोहिलों ने धीरे धीरे अपना राज्य बढ़ाना आरंभ किया और अवध के इलाकों में लूटमार करने लगे। सफदरजंग ने मराठों की सहायता से रोहिलों को कई बार परास्त किया। परास्त रोहिलों ने अब्दाली से सहायता मांगी। ठीक है, अतः सत्रह सौ बावन ईस्वी के आरंभ में अब्दाली के संभावित आक्रमण की सूचना मिली। इस पर सम्राट की ओर से वजीर सफदरजंग ने अप्रैल सत्रह सौ बावन ईस्वी में मराठों से समझौता किया, जिसके अनुसार मराठों को पंजाब, सिंध, दोआब से चौथ वसूल करने का अधिकार दिया गया। तो चौथ एक कर था, वह वसूल करने का अधिकार दे दिया गया और मराठों ने बाह्य और आंतरिक संकटों से मुगल साम्राज्य की रक्षा करने का वचन दिया। ठीक है, इस प्रकार मराठा मुगल साम्राज्य के संरक्षक तो बन गए तथा दिल्ली दरबार की राजनीति भी उन्होंने उलझना स्टार्ट किया। इस बीच अब्दाली ने पंजाब पर आक्रमण कर दिया और मुगल सम्राट ने पंजाब और मुल्तान अब्दाली को सौंप दिए। इसके कुछ समय बाद क्या होता है कि मुगल सम्राट और उसके वजीर के बीच मतभेद उत्पन्न हो गया और दिल्ली दरबार में दो परस्पर विरोधी दल बन गए। कौन कौन से? दोनों पक्षों ने मराठों से सहायता प्राप्त करने का प्रयत्न किया। ठीक है, मराठों ने सम्राट का साथ दिया तथा मुगल वजीर को कई बार परास्त किया। बार बार परास्त होकर वजीर अपने सूबे को लौट गया और 13 मई सत्रह सौ चौवन ईस्वी को सम्राट ने इंतिजामुद्दौला को अपना नया वजीर बनाया। सफदरजंग की जगह कौन आता भी? इंतिजामुद्दौला। लेकिन निजाम के बड़े लड़के गाजीउद्दीन ने, जो अत्यधिक ही महत्वाकांक्षी और षड्यंत्रकारी भी था, वह अहमद शाह को पदच्युत कर आलमगीर द्वितीय को नया सम्राट बनाता है और खुद वजीर बन गया। नया वजीर गाजीउद्दीन अपनी स्वार्थ पूर्ति हेतु कभी मराठों से तो कभी रोहिला सरदार नजीब खान से और कभी अब्दाली से सांठगांठ करता रहा।
अब देखिएगा, नवंबर सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में पंजाब के सूबेदार मीर मन्नू की मृत्यु के बाद उसकी विधवा मुगलानी बेगम अपने शिशु पुत्र के नाम पर शासन चलाने लगी। लेकिन गाजीउद्दीन ने एक स्त्री का शासन पसंद न करते हुए फरवरी सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में पंजाब पर आक्रमण कर दिया और मुगलानी बेगम और उसकी संपत्ति पर अधिकार कर लिया और उन्हें दिल्ली ले आया। गाजीउद्दीन ने शाही परिवार की स्त्रियों को भी काफ़ी परेशान किया। परेशान बेगमों ने रोहिला सरदार नजीब खां से सहायता मांगी। नजीब का मानना था कि गाजीउद्दीन मराठों की शक्ति पर उछल रहा है, अतः मराठों की शक्ति को समाप्त करने के लिए उसने अहमद शाह अब्दाली को आमंत्रित किया। ठीक है, उधर मुगलानी बेगम ने भी अब्दाली से साठगांठ कर उसे भारत आने का निमंत्रण दिया। ठीक है, अब देखिएगा, अतः जो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी के आरंभ में अब्दाली सैन्य भारत आ पहुंचा और लाहौर पर अधिकार कर लिया। इसके बाद वह दिल्ली आ पहुंचा। उसने दिल्ली के नागरिकों एवं बड़े बड़े अमीरों को लूटा। फिर मथुरा के आसपास के क्षेत्रों में भयंकर लूटमार की। लेकिन इसी समय अब्दाली की सेना में महामारी फैल गई थी और इसके कारण इसे वापस अपने देश लौटना पड़ा। लौटते समय उसने नजीब खां को मुगल साम्राज्य का मीर बख्शी बनाया और अपने पुत्र तैमूर शाह को पंजाब का शासन सौंप दिया। मुगल साम्राज्य की सुरक्षा का भार लेने वाले मराठे इस समय राजस्थान के शासकों से धन बटोरने में व्यस्त थे। अब्दाली के लौटने के बाद रघुनाथ राव और मल्हार राव होलकर सेनाएं लेकर मई सत्रह सौ सत्तावन में आगरा पहुंचे। नजीब खान ने मराठों और अब्दालों के मध्य समझौता कराने का प्रयास किया, लेकिन गाजीउद्दीन और मुगल सम्राट के विरोध के कारण समझौता न हो सका, क्योंकि वे दोनों नजीब खां को दंड देना चाहते थे। मराठों ने नजीब खां को बंदी बना लिया और होलकर के अनुरोध पर उसे पुनः मुक्त भी कर दिया। ये कार्रवाई मराठों के लिए आत्मघाती सिद्ध हुई। तत्पश्चात मराठों ने लाहौर पर धावा मारकर तैमूर शाह को वहां से भगा दिया। मराठों ने अटक तक धावे मारे और वापसी के पूर्व अदीना बेग को लाहौर का सूबेदार नियुक्त कर दिया। अब्दाली के अधिकारियों को पंजाब से निष्कासित कर देने से अब्दाली क्रुद्ध हो उठा और, और सेना के साथ उसने भारत पर चढ़ाई कर दी। पेशवा ने अपने चचेरे भाई सदाशिव राव को एक विशाल सेना के साथ उत्तर भारत की ओर भेजा। सदाशिव के नेतृत्व में तो मराठा सेना और अब्दाली के नेतृत्व में अफगान सेना के बीच पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ था। ठीक है, तो देखिएगा पानीपत का तीसरा युद्ध किसके बीच में हुआ था? अहमद शाह अब्दाली और आपका ये पेशवा था बाजीराव, और पेशवा बाजीराव की सेना का नेतृत्व कौन कर रहा था? सदाशिवराव भाऊ। ठीक है, अब देखिएगा आता है आपका पानीपत का जो तीसरा युद्ध है, इसके कारण अपन अब पढ़ेंगे। तो देखिएगा भारत में <clears throat> मराठों का दिल्ली की राजनीति में हस्तक्षेप हमने आपको पहले ही बता दिया है ये सब। और भारत में राजनीतिक शून्यता थी, मतलब एक लंबे समय तक दिल्ली के शासक भारत की राजनीति पर छाए रहे थे और दिल्ली के बादशाह की प्रभुता भारत की अन्य शक्तियां भी स्वीकार करती थी। जब तक केंद्रीय सत्ता शक्तिशाली रही, भारत के उत्तर पश्चिम से आक्रमणों का भय नहीं रहा। सीमा सुरक्षा की अग्रगामी नीति अपनाकर मुगलों ने काबुल तक अपना अधिकार बनाए रखा, किंतु औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल सत्ता वह कमजोर हो जाती है और शक्तिशाली केंद्रीय सत्ता के अभाव में सारा देश एक ऐसा अजायब घर बन जाता है जिसके सभी पिंजरों के द्वार खोल दिए हों। ठीक है, अतः देश में राजनीतिक शून्यता दिखाई देने लगी। और राज, ये आप सबको पता है कि भाई जो राजनीति का एक सिद्धांत होता है कि ऐसी शून्यता बढ़ने का जो अन्य शक्तियाँ वो प्रयास भी करती हैं। ठीक है, जब मतलब राजा ये सही नहीं है तो फिर उसकी जगह तो हर कोई लेना चाहेगा। और अठारहवीं शताब्दी में क्या होता है कि दो शक्तियाँ आती हैं और वो इस मतलब शून्यता को भरने का प्रयास करती हैं, अपना वर्चस्व स्थापित करने का प्रयास करती हैं। और ये दो शक्तियाँ कौन थी? मराठे और अहमदशाह अब्दाली। ठीक है, हम बताएं दिल्ली पर प्रभाव जमाने हेतु संघर्ष। तो दिल्ली पर प्रभाव जमाने के लिए ये लोग अपना मतलब संघर्ष भी करते हैं। जैसे कि दिल्ली पर प्रभाव जमाने हेतु मतलब वही बात है, औरंगजेब की मृत्यु के बाद क्या होता है कि मुगल साम्राज्य वह शक्तिहीन तो हो गया था, लेकिन उसकी वैधानिकता जो है वो अभी कई शक्तियाँ स्वीकार भी करती थी और भारतीय जनता भी उसे श्रद्धा से देखती थी। अतः सभी शक्तियाँ मुगल सम्राट पर अपना प्रभाव बनाए रखना चाहती थी ताकि मुगल सम्राट पर अपने प्रभाव का उपयोग अपने हित में कर सकें। सत्रह सौ उनचास ईस्वी से वजीर और मीर बख्शी की नियुक्तियाँ नियुक्तियों में हैदराबाद का निजाम, अवध के नवाब, मराठे, अब्दाली रुचि लेने लगे। और सत्रह सौ उनचास ईस्वी में अवध का नवाब सफदरजंग वजीर था। जब अब्दाली ने उसे हटाकर निजाम के पुत्र नासिर जंग को वजीर बनाना चाहा तो सफदरजंग ने मराठों से सहायता मांगी। लेकिन सत्रह सौ तिरपन ईस्वी में जब मुगल सम्राट और वजीर सफदरजंग के बीच वैमनस्य उत्पन्न हुआ तब मराठों ने सफदरजंग के विरोधी गुट की सहायता की और उसे अपदस्थ करवाकर इंतजामुद्दौला को वजीर बनाया। ये हमने आपको पहले बताया है। और इसके बाद क्या होता है कि निजाम का पुत्र गाजीउद्दीन मराठों के समर्थन से वजीर बनता है। सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में अब्दाली ने भारत पर आक्रमण किया और वापस लौटते समय नजीब खां को मीर बख्शी नियुक्त कर गया। अब्दाली के लौटने के बाद मराठों ने नजीब खां को हटा दिया और अहमद शाह बंगश को मीर बख्शी नियुक्त कर दिया। इन घटनाओं से पता चल जाता है कि मराठों ने दिल्ली दरबार में अपना प्रभाव बनाए रखने के लिए अब्दाली का विरोध किया, क्योंकि वे मुगल सम्राट पर अब्दाली का प्रभाव सहन करने को तैयार नहीं थे, जिसके कारण अब्दाली को गुस्सा आया और उसने युद्ध स्टार्ट कर दिया था। अब्दाली की अब्दाली का भारत की राजनीति में हस्तक्षेप। अब देखिएगा जो अब्दाली अहमद अब्दाली है ये भारत की राजनीति में हस्तक्षेप भी करता है। सत्रह सौ पैंतालीस ईस्वी से अब्दाली भारत की राजनीति में हस्तक्षेप करने पे मतलब अपना जोर देने लगा और बावन ईस्वी में उसने सत्रह सौ बावन ईस्वी में उसने मुइनुल मुल्क को पंजाब का सूबेदार नियुक्त किया और सत्रह सौ छप्पन ईस्वी में उसने दिल्ली तक धावा मारा, मथुरा और वृंदावन को भी बुरी तरह इसने लूटा। लौटते समय जब इसने नजीब खां को मीर बख्शी व अपने पुत्र तैमूर शाह को पंजाब का सूबेदार नियुक्त किया था।
पंजाब पर उसका पहले ही अधिकार था, अब उसने रोहिलों पर भी अपना प्रभाव स्थापित किया। यद्यपि रोहिला सरदार नजीब खां और अवध का नवाब सफदरजंग एक दूसरे के क्या थे, शत्रु थे, किंतु अब्दाली ने अपनी कूटनीति से न केवल नजीब खां को अपनी ओर मिलाया बल्कि अवध के नवाब सफदरजंग को भी अपनी ओर मिला लिया था। मराठे अब्दाली की इस प्रगति को रोकना चाहते थे, अतः दोनों में युद्ध तो होना जरूरी ही था। और जो अब्दाली है इसकी सैन्य सफलताएं देखिएगा। सत्रह सौ बावन ईस्वी से सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी के बीच अब्दाली को भारत में लगातार सैन्य सफलताएं मिलती जा रही थी। अब्दाली की बढ़ती हुई शक्ति से अन्य शक्तियां भारत के किसी राज्य, मतलब जो अन्य शक्तियां हैं, यह अत्यधिक प्रभावित हुई और यह समझा जाने लगा कि अब्दाली की सेनाएं तो अजेय हैं, मतलब उनको कोई भी जीत नहीं सकता। उत्तरी भारत के किसी राज्य को ये विश्वास नहीं रहा कि मराठों की सेना अब्दाली की सेना के विरुद्ध सफल हो सकती है। यही कारण है कि किसी भी प्रमुख भारतीय राज्य ने पानीपत के युद्ध में मराठों का साथ नहीं दिया। और इस कारण क्या होता है कि राजपूत हैं, जाट हैं, रुहेले हैं, अवध के नवाब हैं, ये मराठों से नाराज़ हो गए थे और ऐसी परिस्थितियों में मराठों का मनोबल गिरा। इसके विपरीत अब्दाली की सैन्य सफलताओं के कारण अफगान सेना का मनोबल सदा ऊंचा रहा। ठीक है, उत्तर भारत की अस्थिर राजनीति, तो जो उत्तर भारत है उसमें राजनीति अस्थिर थी। अब क्या होता है कि ये किसी को पता नहीं था, उत्तर भारत की अस्थिर राजनीति के कारण कोई भी पक्ष ये अनुमान नहीं लगा सका कि कौन सी शक्तियाँ किसका साथ देंगी। और इसी कारण क्या होता है कि ये जो आपका है जो अहमद शाह अब्दाली है इस चीज़ का फ़ायदा उठाता है और भारत पर आक्रमण कर देता है। <clears throat> पंजाब में अफगान मराठा संघर्ष हो जाता है। युद्ध की परिस्थितियों मतलब ऐसी हो गई थी कि मुगल सम्राट ने मराठों को पंजाब से चौथ वसूल करने का अधिकार दे दिया था, किंतु इसके बाद अब्दाली ने पंजाब पर अधिकार करके अपने पुत्र तैमूर शाह को वहां का सूबेदार नियुक्त किया था। सत्रह सौ अट्ठावन ईस्वी में मराठों ने तैमूर शाह को वहां से भगा दिया। अब्दाली को ये प्रत्यक्ष चुनौती थी मराठों की और अफगान सेनाओं ने नवंबर सत्रह सौ उनसठ में पुनः पंजाब पर आक्रमण कर मराठों को पीछे धकेल दिया। इस समय पेशवा पंजाब पर अब्दाली के अधिकार को स्वीकार करके कोई कूटनीतिक समझौता कर सकता था, किंतु ऐसा करने से मराठों के प्रभुत्व और प्रतिष्ठा को धक्का लग सकता था। अतः पेशवा ने सदाशिवराव भाउ के नेतृत्व में एक सेना उत्तर भारत की ओर भेजी और ऐसी परिस्थितियों में मराठों और अब्दाली के बीच संघर्ष हुआ था। ठीक है, अब देखिएगा ये तो थे पानीपत की के तृतीय युद्ध के कारण। और अब आता है युद्ध की घटनाएं, ठीक है। अब देखिएगा पानीपत का जो मैदान है जो हरियाणा राज्य में स्थित है, इसमें जो पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था इसकी क्या-क्या घटनाएं हुई, कैसे ये युद्ध हुआ था। तो 14 जनवरी 1761 ईस्वी के दिन प्रातः 9 बजे से युद्ध आरंभ हो जाता है। कुछ घंटों तक मराठा सेना ने जमकर युद्ध किया। इब्राहिम गार्दी के तोपखाने ने अब्दाली की सेना को बहुत हानि पहुंचाई थी, ठीक है। तो जो मराठा सेना है उसका जो नेतृत्वकर्ता कौन था, सदाशिवराव भाऊ, और ये पेशवा बाजीराव की तरफ से था। और जो तोपखाना है उसका जो मुख्य जो प्रमुख था वह था इब्राहिम गार्दी। तो ये स्टार्टिंग में तो क्या करता है कि अब्दाली की सेना को बहुत हानि पहुंचाता है। सदाशिवराव भाऊ और सिंधिया ने अनेक भीषण प्रहार किए, परंतु पाँच घंटे के भीषण युद्ध के बाद मराठा सैनिक थक गए। इसी समय अब्दाली ने अपनी सुरक्षा सेना को भी युद्ध में झोंक दिया और पेशवा का पुत्र विश्वास राव शत्रु की गोली से मारा गया, ठीक है। तो जो पेशवा बाजीराव था उसका पुत्र था विश्वास राव, वह है शत्रु की गोली से मारा जाता है और इससे सदाशिवराव भाऊ अपना संयम खो बैठता है और अंधाधुंध लड़ते हुए मारा गया। तो ठीक है, देखिए पानीपत के तृतीय युद्ध में किसकी मृत्यु हो जाती है, एक तो पेशवा बाजीराव के बेटे विश्वास राय की मृत्यु हो जाती है और एक जो उनका सेनापति था सदाशिवराव भाऊ उसकी भी मृत्यु हो जाती है। मल्हार राव होलकर ने शुरू से आखिर तक युद्ध में विशेष भाग नहीं लिया और स्थिति को प्रतिकूल भांपकर अपनी सेना सहित युद्ध के मैदान से भाग खड़ा हुआ, ठीक है। मल्हार राव होलकर है वह भी वहां से भाग जाता है। मराठों के अनेक प्रसिद्ध जो सेनानायक थे जिनमें जसवंत राय पवार, तुकोजी सिंधिया थे, ये युद्ध में मारे जाते हैं। इब्राहिम गार्दी और जनकोजी सिंधिया घायलावस्था में बंदी बनाए गए और भागते हुए हजारों मराठा सैनिकों को भी बंदी बना लिया गया। भीषण हत्याकांड के बाद अब्दाली और उसके समर्थकों को मराठों के ऊपर निर्णायक विजय प्राप्त होती है, ठीक है। तो देखिएगा मतलब युद्ध में पहले मराठे जीत रहे थे, लेकिन बाद में क्या होता है कि जैसे विश्वास राय था पेशवा का बेटा, ये मारा जाता है। इसे क्या जो सेनापति है सदाशिवराव भाऊ, वह अपना संयम खो बैठता है, वह एकदम से लड़ने लगता है तो वह भी मारा जाता है। और कई ऐसे होते हैं जैसे मल्हार राव होलकर जैसे होते हैं, वो मतलब आ, सोचते हैं कि भाई अब हम नहीं जीत सकते, तो वो वहाँ से भाग जाते हैं। और जो प्रसिद्ध सेनानायक है जसवंत राय पंवार है, तुकोजी सिंधिया, ये युद्ध में मारे जाते हैं। और जो इनका तोप खाने का जो प्रमुख था इब्राहिम गार्दी, वह भी और जनकोजी सिंधिया भी मतलब घायल हो जाते हैं, इनको बंदी बना लिया जाता है। और फिर क्या होता है कि ये अब्दाली है वह भीषण हत्याकांड करता है, लोगों को मारता है, सेना को मारता है और फिर मराठों पे अपनी निर्णायक विजय प्राप्त कर लेता है। तो इस प्रकार से जो आपका पानीपत का तृतीय युद्ध है वह है अहमद शाह अब्दाली के पक्ष में चला जाता है। और अब हम क्या करेंगे कि आप आगे के वीडियो में आपको जो ये इसके पानीपत के तृतीय युद्ध के जो परिणाम हैं और जो मराठों की पराजय के प्रमुख कारण हैं वो पढ़ाएंगे। और हमें आशा है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, क्योंकि हमने जो भी नोट्स बनाए हैं वो एग्ज़ाम की दृष्टि से, मतलब सॉरी, हम एग्ज़ाम को देखते हुए बनाए हमने। तो आप वीडियो को ढंग से देखिएगा, आपको एग्ज़ाम में हेल्प मिलेगी। हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।